Diagnostic criteria for bipolar 1 disorder. So when we talked about the diagnostic criteria of bipolar 1 disorder, we will discuss in the light of DSM-5. So uh, जब हम DSM-5 की बात करते हैं तो DSM-5 के अकॉर्डिंगली uh, जो बाइपोलर डिसऑर्डर है उसके अंदर स्पेशली वन डिसऑर्डर के अंदर आपके पास मैनिक एपिसोड के साथ साथ हाइपोमैनिक या मेजर डिप्रेसिव एपिसोड जो है वो होना लाजमी है, ठीक है। और बाइपोलर वन डिसऑर्डर के लिए मैनिक एपिसोड का होना ज़रूरी है। अगर मैनिक एपिसोड नहीं है तो आप उसे बाइपोलर वन डिसऑर्डर डायग्नोज नहीं कर सकते, ठीक है। और जो बी क्राइटेरिया है वो ये है कि वो किसी तरह भी शीज़ो इफेक्टिव, शीज़ोफ्रेनिया, शीज़ोफ्रेनिफॉर्म डिसऑर्डर के जो आ, सारे क्राइटेरियाज हैं उनको फुलफ़िल ना करता हो, ठीक है। तो यहाँ पर हम डिस्कस करेंगे कि मैनिक एपिसोड जो है उसके किस तरह के फ़ीचर्स होते हैं और आप हम कब कहेंगे कि क्लाइंट को मैनिक एपिसोड है। मैनिक एपिसोड के अंदर अकॉर्डिंग टू DSM-5 जो भी क्लाइंट आपके पास आएगा उसका परसिस्टेंटली और एबनॉर्मली एलिवेटेड, एक्सपेंसिव और इरिटेबल मूड होगा। अब इन तीनों टर्म्स को आप कैसे समझेंगे? एलिवेटेड मूड का मतलब होता है बहुत ज़्यादा हैप्पी मूड, एक्सपेंसिव मूड का मतलब होता है कि वो शख्स बहुत ज़्यादा पैसे खर्च कर रहा है, इरिटेबल मूड का मतलब होता है कि वो इरिटेट बहुत ज़्यादा हो रहा है। और इस तरह का जो मूड है उसके साथ साथ जो उसका एक्टिविटी लेवल है वो बहुत ज़्यादा इंक्रीज़ कर जाएगा, और ठीक है, और ऐसा जो है उसके साथ पास्ट वन वीक के साथ होगा और मोस्ट ऑफ द डे और एवरी डे जो है वो तकरीबन ये चीज़ रिपोर्ट कर रहा होगा, ठीक है। तो सबसे पहली चीज़ जो मेनिया के अंदर इम्पॉर्टेंट है, नंबर वन उसका मूड, नंबर टू उसका जो है एक्टिविटी लेवल और नंबर थ्री उसका टाइम ड्यूरेशन, ठीक है। जब हम ये तीन चीज़ें देख लेंगे उसके बाद हम बी क्राइटेरिया के ऊपर जाएंगे और बी क्राइटेरिया के मुताबिक अगर मूड डिस्टर्बेंस है और इंक्रीज्ड एनर्जी लेवल भी है तो जो सेवन सिम्टम्स हैं बी क्राइटेरिया की उनमें से एटलीस्ट जो थ्री हैं या उससे ज़्यादा उस शख्स में होनी चाहिए। लेकिन अगर जो मूड है वो इरिटेबल है तो इन सेवन में से एटलीस्ट फोर और मोर जो हैं वो उसके अंदर होनी चाहिए। अब नंबर वन इसमें क्या है? इन्फ्लेटेड सेल्फ एस्टीम और ग्रैंडियोसिटी। जब हम कहते हैं इन्फ्लेटेड सेल्फ एस्टीम तो इसका मतलब ये है कि वो शख्स अपने आप को बहुत इंपॉर्टेंट समझना शुरू हो जाता है और इसके साथ साथ वो लोगों के साथ ओवर फेमिलियर बिहेवियर शो करता है, ठीक है। जिन हाई पोजीशन पे लोग जो होते हैं अगर वो उनको नहीं भी जानता तो वो उनसे भी मिलना शुरू हो जाता है। यानी हो सकता है कि एक जो बच्चा है वो जाकर अपने प्रिंसिपल से आ, मिलने की कोशिश करे, उससे हैंड शेक करे, उससे ओवर फेमिलियर फेमिलियर बिहेवियर जो है आउट ऑफ द ब्लू जो है वो रिफ्लेक्ट करे। इसी तरह ग्रैंडियोसिटी है।
ग्रैंडियोसिटी में, डिल्यूजन ऑफ ग्रैंडियोसिटी में हम ये कहते हैं कि कोई भी बच्चा जो है वो अपने आप को बहुत ज़्यादा इम्पॉर्टेंट समझना शुरू हो जाता है। उसको यूँ लगता है जैसे उसके पास कोई सुपर नेचुरल पावर्स हैं, वो दुनिया को कंट्रोल कर सकता है। इस किस्म की जो चीज़ें हैं, थॉट पैटर्न जो है वो उसका चल रहा होता है और उसे उस चीज़ के ऊपर बिलीव होता है, ठीक है। फिर आपने उसका देखना है स्लीप पैटर्न। जब हम स्लीप पैटर्न की बात करते हैं तो हम ये कहते हैं कि उसका जो स्लीप पैटर्न है वो डिस्टर्ब होता है। यहाँ तक कि अगर वो सिर्फ तीन घंटे भी सो रहा है दिन में तो वो उसको लगता है कि उसके लिए इनफ है, ठीक। अब ऐसा हो क्यों रहा होता है? क्योंकि उसकी जो एक्टिविटी लेवल है वो बहुत ज़्यादा हाई हो गया होता है और उसको जो नीड ऑफ स्लीप है वो उसको बहुत कम महसूस हो रही होती है। Then the third third point क्या है कि उसकी जो टॉक है वो बहुत तेज़ी से वो बोलता है, बहुत ज़्यादा बोलता है और बहुत प्रेशर से बोलता है। आपको यूँ फील होगा कि ये शख्स बहुत ज़्यादा एनर्जी के साथ बोल रहा है, ठीक है। तो वो जो चीज़ है वो आपको फील होगी। और इसके साथ साथ आप ये भी देखोगे कि वो बहुत ज़्यादा बातें करना शुरू कर देगा जो कि उसका यूजुअल पैटर्न नहीं होगा, ठीक। देन फ्लाइट ऑफ आइडियाज़ और subjective experience that thoughts are racing. Flight of ideas ये चीज़ है कि इसके अंदर एक शख्स को यूँ महसूस होता है जैसे उसके थॉट्स जो हैं वो रेस कर रहे हैं। अब रेसिंग थॉट्स क्या है कि जैसे अगर उसने आपको कोई बात बताना की बताना शुरू की है स्पोर्ट्स के बारे में, तो वो जो भी आपको बताएगा वो स्पोर्ट्स से ही लिंक्ड होगा, लेकिन वो ऐसा लिंकिंग होगी कि वो बहुत तेज़ी से थॉट्स उसके चल रहे होंगे, थीम सेम होगा लेकिन उनकी कोई चीज़ जो है वो आपको समझ नहीं आ रही होगी कि why there are so many thoughts are coming up and why that person is telling so many things about that content. Then distractibility. Distractibility का मतलब ये है कि जो भी उसके एक्सटर्नल एनवायरनमेंट के अंदर चीज़ें मौजूद होंगी वो उसको फौरी तौर पे अटेंड करेगा और उनसे डिस्ट्रैक्ट होगा। जैसे अगर वो कमरे के अंदर खड़ा हुआ है और या ऑफिस के अंदर आया है आपके और वहाँ पर कोई और शख्स है तो वो उससे भी मिलेगा, अगर कोई दरवाज़ा खोल के अंदर आया है तो वो उससे भी मिलने की कोशिश करेगा, अगर कोई चीज़ आपके टेबल पे पड़ी हुई है तो उसे भी उठाने की कोशिश करेगा। तो इस किस्म की जो डिस्ट्रैक्टेबिलिटी है वो आपको उसमें नज़र आएगी और बहुत क्विक डिस्ट्रैक्टेबिलिटी होगी। यहाँ पर आपने एक चीज़ का ध्यान रखना है कि एडीएचडी के जो बच्चे होते हैं उसके अंदर जो इम्पल्सिव फिजटिंग होती है वो डिफरेंट होती है। किस तरीके से कि उनका जो मूड होता है वो इस तरह स्विंग नहीं कर रहा होता, ठीक है। उसके बाद उनकी जो गोल डायरेक्टेड एक्टिविटी है मीनिया में वो ज़्यादा हो जाती है, साइकोमोटर एजिटेशन ज़्यादा हो जाती है, जिस तरह बहुत ज़्यादा घूमना फिरना शुरू कर देते हैं, या उनकी जो अगर उन्होंने एक बुक पढ़नी शुरू की है तो पूरी रात के अंदर वो बुक पढ़ लेंगे, उसको ख़त्म कर लेंगे, ठीक है। इसी तरह जो उनकी एक्टिविटी है, एक्टिविटीज़ हैं, वो सर्टन टाइम ऐसी हो जाती हैं जो कि उनके लिए डेंजरस भी हो सकती हैं, ठीक है। अब जब वो डेंजरस हो सकती हैं तो इसका क्या मतलब है कि वो कोई ऐसी एक्टिविटी में इन्वॉल्व हो गए हैं जो कि सेफ़ नहीं है। अब जैसे वो एकदम से कोई सब्सटेंस यूज़ करना शुरू कर दें या वो इम्पल्सिव होकर किसका पर्स छीन लें, तो इस किस्म की जो एक्टिविटी है वो इस तरह की रिफ्लेक्ट कर सकते हैं। देन क्राइटेरिया सी, इनका जो बिहेवियर होता है वो out of the this episode बिल्कुल नॉर्मल कंसिडर किया जाता है और उस वक़्त इनके बिहेवियर के अंदर डिस्टर्बेंस जो है वो ऑब्ज़र्व नहीं की जाती इनकी फंक्शनैलिटी में, ठीक है। एंड डी क्राइटेरिया ये है कि जो इनका मूड है उसके अंदर डिस्टर्बेंस और इनकी जो फंक्शनैलिटी है उसमें डिस्टर्बेंस दूसरे लोग ऑब्ज़र्व करते हैं। इसका क्या मतलब है कि ये ऐसा प्रॉब्लम है जिसके अंदर उनका जो बिहेवियर है वो एक्सटर्नलाइज्ड होता है और लोग उसको ऑब्ज़र्व कर सकते हैं। तो जिस वक्त भी आपने आ, किसी को बायपोलर वन डिसऑर्डर जो है वो डायग्नोज करना है तो आपने ये देखना है कि जो एडोलेसेंस है उसके अंदर manic episode at least once in a life ज़रूर आई हो, या उससे उससे पहले या उसके बाद हाइपोमेनिया या डिप्रेशन की एपिसोड उसके अंदर मौजूद हो। Thank you.